Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो आज हम Home Science का आपका जो चैप्टर कर रहे थे उसका हम कौन सा पार्ट करने वाले हैं, उसका हम पार्ट नंबर थ्री करने वाले हैं आज, ठीक है। पार्ट नंबर टू एंड वन मैंने करा दिया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो पहले उसे जाके देखना, क्योंकि उसके बाद का आपको तभी समझ में आने वाला है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन होगी, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। और अगर आपको अभी तक अपना सिलेबस नहीं पता Home Science का हिंदी में, तो आप वहाँ पे जाके उसको चेक कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। अब बात करते हैं अपने आगे का। हमने पार्ट टू में टेलीविज़न तक पढ़ा था, अब हम पार्ट हमारा जो थ्री है उसमें हम मुद्रण माध्यम देखेंगे। तो देखिए हमारा जो मुद्रण माध्यम है वो क्या होता है। अब हमारा जो मुद्रण माध्यम है वो होता है भाई प्रिंट माध्यम, ठीक है। मुद्रण माध्यम को हम प्रिंट मीडिया, प्रिंट माध्यम भी बोल सकते हैं। प्रिंट मीडिया है तो एक तरीके से क्या होगा, कुछ चीज़ प्रिंट की गई है। अब कुछ चीज़ जो है वो प्रिंट की गई है, इसका मतलब प्रिंट से तो हमारे न्यूज़पेपर्स होते हैं, हमारी बुक्स होती हैं, हमारी मैगजीन्स होती हैं, ये सभी चीज़ें हमारे प्रिंट में आ जाती हैं। हमारी एडवर्टीज़मेंट होती है यानी कि विज्ञापन होता है। तो ये सारी चीज़ें जो हमारी लिखी हुई हमें मिलती है वो क्या है, वो हमारी प्रिंट मीडिया है यानी कि मुद्रण माध्यम है, ठीक है। अब ये हमारा जो जनसंचार का तरीका है वो सबसे पुराना चलता हुआ आ रहा है। आज देखा जाए तो बहुत सालों पुराना ये तरीका हम आज भी अपना रहे हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि आप सभी ने देखा होगा किसी ना किसी के घर में न्यूज़पेपर आज भी आता होगा। हम काफ़ी सारी मैगजीन्स पढ़ना भी पसंद करते हैं और बहुत लोगों को मैगजीन्स पढ़ने का शौक भी होता है। काफ़ी लोगों का तो ऐसा होता है कि अगर वो न्यूज़पेपर को पढ़े ना तो उनका दिन ही नहीं कटता है। बहुत लोगों के साथ होता है ऐसा, जिनको आदत पड़ जाती है और काफ़ी अच्छी आदत होती है ये। तो समाचार पत्र इसमें आ जाते हैं, साप्ताहिक समाचार पत्र हो जाते हैं यानी कि जो हफ्ते में एक बार आते हैं। फिर आपके पत्रकारी जो पत्र पत्रिकाएँ हैं यानी कि जो आपकी मैगजीन्स है, आपकी बुक्स है, आपका पत्रक है आदि इनमें शामिल है, ठीक है। किसमें शामिल है, मुद्रण माध्यम में। उसके बाद इन्होंने सेकंड पॉइंट में बात कही है कि आप सभी ने देखा होगा, हम जो है हमारा जो दैनिक समाचार पत्र होता है उसमें उसमें क्या होता है, उसमें बहुत कम तौर पर ग्रामीण क्षेत्रों के बारे में, कृषि के बारे में बताया जाता है। उससे संबंधित जो समस्याएँ हैं उनके विषय में बहुत कम जो है वो छपता है हमारे अखबारों में। लेकिन फिर भी ये अगर हम शिक्षा के तौर से देखें तो एक अच्छा माध्यम है, क्योंकि आप सभी ने देखा होगा कि कहीं ना कहीं अगर कोई न्यूज़पेपर पढ़ता है तो वो किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में उसकी जो जीके है वो अच्छी जाएगी, क्योंकि हमारे न्यूज़पेपर से हमारी करंट अफेयर जो है वो अच्छी हो जाती है, ठीक है। इसलिए हमें न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए। और न्यूज़पेपर में भी ये नहीं कि आप एड्स देख रहे हैं, जो काफ़ी सारे एक पेज आता है उसमें एड्स आते हैं, है ना, उसको देखने से तो वो अच्छी नहीं होगी ना, उसमें तो हमें बस ये पता चलेगा कि कहाँ पे, कहाँ पे क्या चीज़ खुली है या फिर किसी फिल्म इंडस्ट्री में क्या हो रहा है और क्या नहीं। इसके ऊपर भी एक आपका पेज आता है न्यूज़पेपर में, तो काफ़ी लोग उसे पढ़ना पसंद करते हैं। बट हमें पूरे न्यूज़पेपर को पढ़ना चाहिए अगर हमें उसे अपनी पढ़ाई से रिलेट करके पढ़ना है तो। समझ में बात आई? इससे आपकी वोकेबलरी जो है वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है। आप सभी को पता होगा, तो न्यूज़पेपर पढ़ना ही चाहिए, इंग्लिश में पढ़ो या हिंदी में पढ़ो। उसके बाद देखो, आप चाहे कुछ भी लिख के आ रहे हैं एग्जाम में, आपको कोई भी क्वेश्चन दिया जा रहा है इससे रिलेटेड, इस चैप्टर से रिलेटेड, तो आपको एक पॉइंट तो आपका बेसिकली बनेगा ही बनेगा। वो क्या बनेगा कि ये जो है ये जानकारी प्रदान करता है। अब कोई भी हमारा संचार का माध्यम है, जनसंचार का माध्यम है, वो हमें जानकारी प्रा-, जो प्रदान है वो करता है, ठीक है। यहाँ से ये बात क्लियर हो जाती है कि वो हमें जानकारी जो है प्रदान करता है और प्रिंट माध्यम ज़्यादातर एक आकर्षक जो है वो बनाया जाता है उसे। आपने देखा होगा न्यूज़पेपर में काफ़ी सारी बड़ी-बड़ी हेडलाइंस होती हैं और उसके नीचे हमें लिखना जो छोटा सा ब्रीफ में दिया होता है वो, ठीक है। तो ऊपर जो छोटी सी हेडलाइन है हमारी उसको हाईलाइट करके दिया होता है ताकि अगर किसी को उसके अंदर का नहीं पढ़ना है पूरा तो वो ऊपर से थोड़ा छोटा मोटा पढ़ के समझ ले, है ना। काफ़ी सारी न्यूज़ ऐसी होती है जिनको हम ऊपर से पढ़ पढ़ के छोड़ देते हैं कि नहीं ये हमारे काम की नहीं है, हमें इसके अंदर नहीं पढ़ना है, है ना। तो वो इसीलिए, और उससे काफ़ी जो न्यूज़पेपर है वो हमारा अट्रैक्टिव भी बनता है। बहुत सारे कार्टून्स वगैरह बना के दिए जाते हैं, पिक्चर्स लगा दी जाती हैं, क्योंकि अगर पिक्चर्स होंगी तो हम थोड़ा सा रिलेट कर पाते हैं किसी ना किसी चीज़ को, ठीक है। तो यहाँ से बात क्लियर हुई। अब जो हमारा मुद्रण माध्यम है वो पाठक के मन पे बहुत गहरा और लंबा जो है प्रभाव डालता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये आप अपने पॉइंट के बीच में लगा सकते हैं या फिर इसका एक पॉइंट भी बना सकते हैं अगर मुद्रण माध्यम के उससे एक आपका क्वेश्चन निकल के आता है तो। बाकी हम एक चीज़ और डिस्कस करेंगे अपना नेक्स्ट वीडियो में कि आपका जो सैम्पल पेपर है, आपका अभी सैम्पल पेपर रिलीज हो चुका है, पहले ही हो गया था बहुत पहले, और मैंने इसके ऊपर आपको इन्फॉर्मेशन भी दे दी थी कि किस तरीके से डाउनलोड करना है। I hope अभी तक कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो उस वीडियो को देखकर फिर डाउनलोड कर लेना, ठीक है। मैं ये कह रही थी कि जो आपका Home Science का सैम्पल पेपर है वो आपका इंग्लिश मीडियम में होता है, बट हिंदी मीडियम में प्रोवाइड करना मेरी जिम्मेदारी है, तो वो मैं करा दूंगी, लेकिन आपका अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा तभी, क्योंकि किसी भी बच्चे का अच्छा रिस्पॉन्स नहीं रहता है वीडियोस के ऊपर, तो वो मैं देखूंगी। और एक वीडियो और बनाने वाली हूँ मैं Home Science से रिलेट करके, आपका जो सैम्पल पेपर आया था कि जिस किस चैप्टर में से ज़्यादा क्वेश्चंस आपके निकल कर आ रहे हैं, हमें बेसिकली ये देखना है। हमें अपना जब स्टडी प्लान बनाना है, अपने स्ट्रैटेजी बनानी है, तो हमें ये देखना पड़ेगा कि किस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चंस निकल के आ रहे हैं, ताकि हम अपने उस चैप्टर को बिल्कुल स्ट्रॉन्ग बना लें कि अगर इसमें से कोई क्वेश्चन आ रहा है तो हम फटाफट से कर देंगे, ठीक है।
तो वो मैं बनाऊंगी आपके लिए वीडियो कि किस चैप्टर में से कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जा रहा है इस तरीके से, तो I think आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। अच्छा, अभी बात करते हैं अपना आगे फिफ्थ वाला पॉइंट क्या है, मुद्रण माध्यम के प्रकार विभिन्न घटनाओं के समाचार एकत्र करके उन्हें विभिन्न दैनिक समाचार पत्रों में संपादक को भेजते हैं। अब इसमें इनका कार्य बताया है कि जो मुद्रण माध्यम के जो पत्रकार होते हैं वो काफ़ी सारे भाई जो भी घटना घटित हुई है उसको एकत्रित करते हैं। पहले तो उसको इकट्ठा करना पड़ेगा ना, तभी एक समाचार पत्र में छपेगा, फिर उसको दैनिक समाचार पत्र के संपादक को भेजा जाता है, उसके बाद वो डिसाइड करते हैं कि कौन सी न्यूज़ हमें छापनी है कौन सी नहीं छापनी है। तो यहाँ से बात क्लियर हो गई कि मुद्रण माध्यम आपका होता क्या है। बड़ा शॉर्ट सा है, बड़ा इजी है, कोई डिफिकल्टी नहीं है इसमें, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे फिर हमारा सीधे क्या दे दिया गया है, हमारा आगे दे दिया गया है आपका मुद्रण माध्यम का प्रभाव, ठीक है। मुद्रण माध्यम का प्रभाव क्या पड़ता है हमारे जीवन पर। एक तो देखिए ये जो मुद्रण माध्यम है, मैंने पहले कह दिया था कि ये शिक्षित करता है जनता को, कुछ ना कुछ हमें जानकारी मिल रही है तो इससे हम शिक्षित भी हो रहे हैं। हमें न्यूज़पेपर में काफ़ी अच्छी अच्छी जानकारियाँ मिलती हैं कि इस गांव में ऐसा घटित हुआ है या फिर इस मौसम में कैसे कपड़े पहनने चाहिए, तो ये सारी जानकारियाँ हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो ये सारी जानकारियाँ हमें यहाँ से मिलती हैं, बात यहाँ से क्लियर हुई। फिर उसके बाद सेकंड आपका पॉइंट है, मुद्रण माध्यम लोकतंत्र को प्रभावी ढंग से कार्य करने में मदद करता है। अब मुद्रण माध्यम का एक और बड़ा अच्छा सा काम है, वो क्या है कि वो लोकतंत्र को बहुत प्रभावी ढंग से कार्य करने के लिए मदद करता है। कैसे? अब लोकतंत्र में जो सरकार है वो अपनी नीतियाँ बनाती है, अपने कार्यक्रम बनाती है, तो उसकी जानकारी जनता तक कौन पहुंचाता है? मुद्रण माध्यम पहुंचाता है, न्यूज़पेपर्स पहुंचाते हैं। कोई भी अगर सरकार कुछ भी न्यू एक्शन लेती है, आपका कोई भी नई नीति बनाती है, जैसे कि पहले हमारी सरकार ने नोटबंदी कराया था, तो उसका हमें न्यूज़पेपर में बड़ी-बड़ी हेडलाइंस में देखने को मिला था, आपको अपने टीवी में मिला था, और काफ़ी सारे ट्विटर पे भी पोस्ट होगी, है ना, सोशल मीडिया से भी मिलता है। तो अभी फ़िलहाल हम बात कर रहे हैं प्रिंट माध्यम की, इसलिए हम न्यूज़पेपर का एग्जाम्पल लेके चलेंगे। तो आपको न्यूज़पेपर में डेली मिलता है, चाहे आपका टेलीविज़न पे आए, इससे कोई मतलब नहीं है कि आपका टेलीविज़न पे आ रहा है या नहीं, लेकिन जो न्यूज़ इंपॉर्टेंट है वो आपके न्यूज़पेपर में हमेशा आती है, ठीक है। यहाँ से बात क्लियर हो जाती है। तो आपकी न्यूज़ हमेशा आती है। तो इससे जो जनता है उसको पता चलती रहती है कि सरकार की क्या-क्या कार्य नीतियाँ हैं, उसके बारे में उसको जानकारी जो है वो मिलती है। और भाई अब मुद्रण माध्यम के तौर से जो बहुत सारे लोग हैं उनकी जो भावनाएं हैं वो अपनी भावनाओं को एक आवाज़ देने में मदद मिलती है, यानी कि जो भी उनके मन में जो भी चीज़ें निकल के आ रही हैं उनको आवाज़ उठाने का मौका मिलता है यहाँ से, ठीक है।
सरकार को उन नीतियों तथा कार्यक्रमों में ज़रूरी बदलाव करने में मदद मिलता है। अब सरकार ने कोई नीति बनाई है तो उसमें बदलाव करने का भी इससे उनको मदद मिलती है कि जनता क्या चाहती है, क्योंकि न्यूज़पेपर में कभी कभार ये भी आता है ना बड़े बड़े उसमें कि हाँ भाई जनता का फैसला ये रहा या फिर सरकार का फैसला ये रहा, जनता क्या चाहती है, इस तरीके से सारी बात न्यूज़पेपर में बताई जाती है। तो न्यूज़पेपर को हमारी सरकार भी पढ़ती है और हमारी जनता भी पढ़ती है, तो दोनों में जो तालमेल बिठाने का काम है वो हमारा न्यूज़पेपर जो है, यानी कि हमारा मुद्रण माध्यम जो है वो आसानी से कर देता है। यहाँ से बात क्लियर हुई। और काफ़ी सारे जो ग्रामीण निर्धन लोग हैं जिनके बारे में लिखा जाता है, लोगों को बताया जाता है कि उनके पास कोई भी रोज़गार नहीं है, तो इस तरीके से उनको भी रोज़गार देने का, उनको व्यावसायिक जो काम है उनमें थोड़ी सी हेल्प जो है वो मिल जाती है। तो यहाँ से बात क्लियर हुई। वैसे जो ग्रामीण क्षेत्र है ना, उनमें अभी तक न्यूज़पेपर को यानी कि मुद्रण माध्यम को या फिर प्रिंट मीडिया, मीडिया जो है उसको इतना वो नहीं दिया गया है, लेकिन फिर भी उसको इतना सपोर्ट तो नहीं मिला है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं इसका नाम जो है वो अभी भी है, इसको नकारा अभी भी नहीं जा सकता है, यानी कि प्रेस की शक्ति को नकारा नहीं जा सकता है, ठीक है। कहीं ना कहीं सपोर्ट नहीं मिल रहा है, फिर भी हम प्रेस की शक्ति को नकार नहीं सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट हमारा क्या है, उसके बाद हमें सूचना संचार प्रौद्योगिकी के बारे में पढ़ना है। अब सूचना संचार प्रौद्योगिकी हमारी क्या होती है सबसे पहले हमें पता होना चाहिए। अब आपने कंप्यूटर में एक चीज़ तो पढ़ी होगी कि सॉफ्टवेयर क्या होता है, हार्डवेयर क्या होता है, है ना। सॉफ्टवेयर यानी कि जिसको हम छू नहीं सकते हैं, यानी कि जो कंप्यूटर के अंदर है, ठीक है, सॉफ्टवेयर हम उसे कहते हैं जो कि कंप्यूटर के अंदर होता है। एंड हार्डवेयर जिसको हम छू सकते हैं, यानी कि वो छूने में है। जैसे कि अगर मैं कोई पेन उठाती हूँ तो मैं उसको छू सकती हूँ, ठीक है। लेकिन मोबाइल के अंदर जो ऐप्स हैं क्या उसको मैं बाहर निकाल सकती हूँ? नहीं ना, तो वो तो सॉफ्टवेयर हो गया ना। यहाँ से बात क्लियर हो गई कि सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर क्या होता है। तो ये जो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर है, इनका, इनको मिलाकर, ठीक है, इनको मिलाकर साथ ही साथ काफ़ी ये जो हमारे दूरदराज जो संचार प्रौद्योगिकियाँ हैं, जैसे कि हमारी रेडियो हो गई, टेलीविज़न हो गई, मोबाइल फ़ोन्स हो गए, इन सभी को मिलाकर जो बनता है वो होता है सूचना संचार प्रौद्योगिकी। यहाँ से बात क्लियर होती है कि हमारी जो जनसंचार के जो माध्यम हैं, जनसंचार के हमारे कितने माध्यम हैं, बहुत सारे माध्यम होते हैं, उनमें से कुछ basically radio, newspaper, mobile phone, इन सबको मिलाकर जो बनता है उसको हम कहते हैं सूचना संचार प्रौद्योगिकी। यहाँ से बात क्लियर होती है। उसके बाद क्या है, उसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट है सूचना संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग व्यक्तियों को सूचना या जानकारी प्रदान करने के लिए किया जाता है। मैंने कहा था ना कि एक पॉइंट आपका हमेशा बनेगा, चाहे कोई भी क्वेश्चन आ जाए, आपका एक पॉइंट हमेशा बनेगा, चाहे वो टेलीविजन पे क्वेश्चन आए, रेडियो पे आए, या फिर आपका सूचना संचार प्रौद्योगिकी पे आए, या फिर आपका प्रिंट मीडिया पे आए, आपका एक पॉइंट हमेशा बनने वाला है कि ये जानकारी प्रदान करता है।
कोई भी हमारा माध्यम है जनसंचार का, वो हमें जानकारी ही तो प्राप्त करवाता है, हमें जानकारी ही तो देना देता है ना। तो इसीलिए ये पॉइंट आपका बहुत मेन है, इसको याद रखना, ठीक है। इसको किसी में भी लिख दोगे टीचर गलत नहीं कर सकती है किसी में भी। मतलब क्या है, जो ये आपके संचार वाले हैं इसमें, इस चैप्टर में अगर आप किसी भी उसमें लिखते हैं कि ये जानकारी प्राप्त करता है तो इसको टीचर गलत नहीं करेगी। तो इस पॉइंट को याद रखना, अगर कोई पॉइंट आपको याद नहीं आता तो ये हेल्प करेगा। बाकी फिर उसके बाद है जिसके प्रभाव से कृषि, स्वास्थ्य, शिक्षा जैसे अनेक क्षेत्रों में पहले के मुकाबले काफ़ी बदलाव देखने को मिले हैं। अब इसके माध्यम से जब लोगों को जानकारी मिलती है तो हमारी कृषि में, हमारे स्वास्थ्य में, हमारी शिक्षा में और काफ़ी सारे अनेक जो क्षेत्र हैं, काफ़ी सारे जो एरियाज़ हैं, वहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा जो बदलाव है वो देखने को मिलता है। यानी कि अब काफ़ी सारे एरियाज़ हैं वहाँ पे हमें साफ़ सफाई दिखती है, साफ़ सफाई होगी तो वैसे ही हमारी जो हेल्थ है वो सही रहेगी, क्योंकि गंदगी के कारण ही काफ़ी सारे जो रोग हैं वो पनपते हैं, ठीक है। और हमारी अगर हम स्वास्थ्य है, हम स्वस्थ हैं, हमारा स्वास्थ्य ठीक है, तो हम पढ़ने में भी हमारा अच्छा मन लगेगा, है ना। पढ़ने में अच्छा मन लगेगा तो हमारे पूरे के पूरे देश का डेवलपमेंट जो है वो होगा। तो यहाँ से बात क्लियर हो जाती है। इसलिए अगर एक चीज़ हमें जानकारी प्रदान करे तो उसके पीछे कितने सारे बेनिफिट्स हैं। उसके बाद है सूचना संचार प्रौद्योगिकी ने वित्तीय, राज, सामाजिक तथा राजनीतिक क्षेत्रों में महत्वपूर्ण परिवर्तन ला दिया है। अब जो हमारा सूचना संचार प्रौद्योगिकी है उसने वित्तीय यानी कि पैसों के उससे वित्तीय पैसे धन से लगा के चलना है, ठीक है। सामाजिक तौर पर यानी कि सोशल सोसाइटी के तौर पर और राजनीतिक तौर पर क्या किया है, बहुत ज़्यादा जो परिवर्तन है वो ला दिए हैं, वो भी महत्वपूर्ण परिवर्तन ला दिए हैं जो कि आने बहुत ज़रूरी थे। उसके बाद फिर हमारा है नेक्स्ट, उसके बाद हमारा फोर्थ पॉइंट है, क्या है, आज सूचना संचार प्रौद्योगिकी यानी कि आईसीटी का उपयोग विकास संचार का एक सक्रिय उपकरण बन गया है, ठीक है। जो हमारा सूचना संचार प्रौद्योगिकी है उसकी शॉर्ट फॉर्म यहाँ पे लिखी है आईसीटी, आपको ये याद रखना है, हो सकता है आपको क्वेश्चन में ये दे के पूछ लिया जाए, तो शॉर्ट फॉर्म भी याद रखनी है और फुल फॉर्म भी याद रखनी है। उसके बाद इन्होंने बताया कि ये जो है विकास संचार के लिए एक बहुत अच्छा जो उपकरण है वो बन गया है। उसके बाद इन्होंने एक एग्जाम्पल दे दिया है, क्या है, ई गवर्नेंस। तो इन्होंने बताया कि जो कंप्यूटर की हेल्प के द्वारा क्या होता है, आज लोगों के दरवाज़ों पर सार्वजनिक सेवाएं और सूचनाओं का वितरण होता है। यानी कि अब कंप्यूटर का यानी कि टेक्नोलॉजी का दौर चल गया है तो हमें कितनी सारी फैसिलिटीज़ जो है वो देखने को मिलती हैं। आजकल घर बैठे क्या होता है, हमें घर बैठे बैठे सामान मिल जाता है, हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, है ना। कोरोना टाइम में इनफैक्ट ऐसा भी हो गया है कि काफ़ी लोग काफ़ी बीमार हैं, वो बाहर से शॉपिंग नहीं कर सकते तो वो ऑनलाइन कर सकते हैं, है ना।
उनके घर पे कोई आके दे जाएगा, ऐसे दूर से, दूर दूर से वो ले सकते हैं, लेकिन अगर वो बाहर निकल के कहीं शॉपिंग करने जाते हैं जिनकी हेल्थ को काफ़ी नुकसान पहुंच सकता है, तो इससे क्या होगा, लोगों को भी जो नुकसान है वो पहुंचेगा। तो इससे अच्छा वो ऑनलाइन शॉपिंग कर लेते हैं। और काफ़ी लोगों को ऐसा होता है कि उनको खाना बनाने का टाइम नहीं होता है, तो वो बाहर से खाना मंगा के खा लेते हैं। जैसे कि बहुत सारे आपके ऐप्स चली हुई हैं जहाँ से हम खाना ऑर्डर करते हैं और हमारा आधे या पंद्रह, आधे घंटे या पंद्रह मिनट में आ जाता है ना, काफ़ी फास्ट डिलीवरी होती है उनकी, तो वो दे जाता है। तो इससे हमें घर बैठे बैठे हमारे पास ही क्या होता है, हमारे पास ही हमें इतनी सारी जो सेवाएं हैं वो मिलती हैं। यहाँ से बात क्लियर हुई। उसके बाद फिर नीचे है निर्धन व्यक्तियों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए सूचना संचार प्रौद्योगिकी के उपयोग का अधिक सीधा तरीका टेली सेंटरों का निर्माण हो सकता है। यानी कि अगर निर्धनों को भाई और अच्छा बनाना है तो उनके लिए और अच्छा तरीका क्या होगा, टेली सेंटरों का निर्माण कर दें। और इन्होंने बताया कि जून 2000 में लॉन्च किया गया। अब ये जो है ये हमारा जून 2000 में 2000 में लॉन्च किया गया है, किसमें, जून में, याद रखनी है बात। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट आपका टॉपिक क्या है। अब आपका चैप्टर कंप्लीट ही होने वाला है, ठीक है, ज़्यादा कुछ बचा नहीं है इसमें। इसमें अब बचा है कि जीविका के जीविका अगर हमें इसमें चाहिए तो उसके लिए ज्ञान और कौशल तो होना चाहिए ना, यानी कि हमारे पास स्किल्स तो होनी चाहिए ना, अगर हमें इसके अंदर अपना कैरियर बनाना है तो तो वो पढ़ना है हमें। और फिर इसमें जीविका के अवसर हैं वो पढ़ने हैं। देन हमारा चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि आपका चैप्टर 21 जो है यहाँ से आपका डन हो जाएगा। इसके मैंने थ्री पार्ट्स में आपको कंप्लीट जो है वो करा दिया। उसके बाद मैं नेक्स्ट चैप्टर आपका लेके आऊँगी, देखूंगी वस्त्र वाला लेके आ जाती हूँ पहले, वो काफ़ी बच्चों की डिमांड है कि वो आना चाहिए तो वो देखते हैं। बाकी आप बताइए कि कौन सा चैप्टर आपको पहले करवाना चाहिए, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और सैम्पल पेपर करवाना है या नहीं करवाना है वो भी बता देना भाई कमेंट बॉक्स में। अच्छा, अब आपका बोला गया है जीविका के लिए जो ज्ञान और कौशल है उनमें हमें ये चीज़ें पढ़नी है, यानी कि संज्ञात्मक क्वेश्चन जो कौशल है वो पढ़ना है हमें, प्रश्न करने की क्षमता होनी चाहिए, तकनीकी कौशल होना चाहिए, भाषा और कंप्यूटर कौशल होना चाहिए, यानी कि हमें लैंग्वेज के बारे में और कंप्यूटर के बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद विभिन्न प्रकार के समूहों के साथ कार्य करने की क्षमता होनी चाहिए, यानी कि हमें एक तरीके से कॉपरेट करना आना चाहिए, है ना। अगर हमें इस क्षेत्र में काम करना है तो इसमें क्या है, पहले एक बंदा करता है, फिर वो अपने आगे की टीम को भेजता है, फिर वो करती है, फिर वो आगे भेजती है, ऐसे करते करते हमारा कुछ ना कुछ तैयार होता है। तो यहाँ से हमें टीम में रहकर यानी कि एक दूसरे को कॉपरेट करके काम करना भी आना चाहिए। और फिर है प्रस्तुति कौशल होना चाहिए और सृजनात्मक हमारा क्वेश्चन जो कौशल है वो होना चाहिए। अब इनके बारे में थोड़ा सा हम डीपली पढ़ लेते हैं, यानी कि थोड़ा सा इनके बारे में अच्छे से जान लेते हैं। उसके बाद सीधे चलेंगे कि आपके जीविका के अवसर क्या है और आपका चैप्टर फिर कंप्लीट हो जाएगा।
अब इन्होंने सबसे पहले हमें क्या दिया है जीविका के लिए ज्ञान और कौशल में हमें इन्होंने सबसे पहले संज्ञात्मक जो कौशल है वो दिया है। तो इसमें क्या होता है, इसमें कोई भी हमें जो समस्या है उसके विषय में अच्छे से भाई लिखना होता है, प्रभावी रूप से इसको प्रस्तुत करना होता है। तो इसको लिखने के लिए, इसको प्रस्तुत करने के लिए प्रभावी तौर से हमें इसके बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। तो उस समस्या को पहले हमें समझना है अच्छे तरीके से कि भाई क्या है आखिरकार वो, और फिर उसको रचनात्मक तरीके से हमें प्रस्तुत करना है जिससे कि जो पढ़ने वाला है वो क्या हो, उसका जो आकर्षक हो जाए, वो एक तरीके से वो अट्रैक्ट हो, उसको पढ़ना ही हो, उसके मन में ये हो हाँ भाई देखने से ही ऐसा लग रहा है कि बहुत अच्छा सा इसे तो पढ़ना ही चाहिए। तो ऐसी चीज़ हमें लिखनी चाहिए। तो उसके लिए पहले हमें समस्या को समझना पड़ेगा एंड then उसके बाद ही हम उसको अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। तो ये आपका कौशल जो है वो होना बहुत ज़रूरी है। फिर दूसरा हमें दिया गया है सृजनात्मक कौशल। सृजनात्मक कौशल क्या है? आपका फर्स्ट पॉइंट है सृजनात्मक कौशल होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, ये होना भाई बहुत ज़रूरी है। उसके बाद इन्होंने बताया है जनसंचार माध्यम में अभिकल्पना, उत्पाद, उत्पादन तथा तकनीकी यंत्रों के संचालन के कौशल के साथ किसी जनसंचार माध्यम कार्यालय, मीडिया हाउस या विज्ञापन एजेंसी के कार्य कर रहे किसी व्यक्ति के पास सृजनात्मक, संज्ञात्मक तथा सृजनात्मक कौशल हो तो वह हमेशा दूसरों की अपेक्षा लाभ की स्थिति में रहेगा। यानी कि अगर कोई भी इंसान जो है वो एक तरीके से विज्ञापन लिख रहा है, है ना, तो उसके पास ये दोनों ही कौशल होने बहुत ज़रूरी है, संज्ञात्मक कौशल और सृजनात्मक कौशल। अगर उसके पास ये होता है, अगर वो जनसंचार कर रहा है तो उसमें उसके पास सबसे पहले तो ये होना चाहिए कि उसको कल्पना करनी आनी चाहिए, है ना, उसके पास कल्पना शक्ति होनी चाहिए और किस तरीके से उसे अपनी बात जो है, अपने विचार जो है वो प्रस्तुत करने हैं एक पेज पे, वो सारी चीज़ उसके दिमाग में होनी चाहिए। अगर वो पहले से ही प्लानिंग करके नहीं चलेगा तो उसका तो कुछ हो ही नहीं सकता, फिर वो किस तरीके से उसको आकर्षक बनाएगा। अगर हमें कुछ भी प्रोजेक्ट बनाना है तो उसके लिए हमें सबसे पहले प्लानिंग करके चलना पड़ता है कि हमें किस तरीके से करना है ना, उसके बाद ही हमारा जो प्रोजेक्ट है वो सक्सेसफुल होता है एंड then teacher हमें अच्छे मार्क्स देती है। तो इसी उसमें जो हमारा हमारे जो संपादक होते हैं, हमारे जो पत्रकार होते हैं, उनको भी प्लानिंग के साथ चलना पड़ता है, ठीक है, ताकि वो अपना जो भी लिख रहे हैं वो क्या हो, वो बहुत आकर्षक हो। तो इन्होंने बताया है कि जो संज्ञात्मक कौशल है और जो सृजनात्मक कौशल है वो दोनों ही होने काफ़ी ज़रूरी हैं। उसके बाद आपका तकनीकी कौशल आता है, वो पढ़ते हैं क्या है।
अब आपका जो तकनीकी कौशल है बहुत ही मस्त है। क्या है तकनीकी कौशल, यानी कि टेक्नोलॉजी स्किल। इसमें क्या होता है, इसमें हमें जो भी हम कर रहे हैं, ठीक है, अगर मैं आपको फॉर एग्जांपल देती हूँ, जैसे कि आपको एक फ़िल्म बनानी है, यानी कि कोई भी फिल्म का डायरेक्टर है, किसी को एक मूवी बनानी है, किससे रिलेट करके, विकास संबंधी फिल्म आपको बनानी है, तो उसके लिए आपको हर चीज़ की जानकारी होनी चाहिए कि आपका जो कैमरा है, यानी कि जिससे आप जो मूवी है उसको शूट करने वाले हैं वो कैसा है। अगर उसकी क्वालिटी बेकार है, ख़राब है, तो आपकी मूवी देखना कोई भी पसंद नहीं करेगा, है ना। और उसमें किस तरीके की एडिटिंग्स होनी है, यानी कि आपके जो कंप्यूटर्स हैं और काफ़ी सारे जो यंत्र हैं वो सही तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। साथ ही साथ एक और चीज़ हमें पता होनी चाहिए कि कौन से कानून और जो कौन से विनियम है वो हमें साथ में ध्यान रखते हुए चलना है, यानी कि जिससे हमें पता चल सके कि हमें क्या चीज़ हम कर सकते हैं और क्या चीज़ हम नहीं कर सकते। अगर उसको कानून और विनियमों की जानकारी नहीं होगी तो क्या पता वो कुछ ऐसा कर दे मूवी में जिससे कि वो हमारे कानून के खिलाफ हो और क्या हो, आपकी जो हमारी सरकार होती है वो उस मूवी को बैन कर दे, यानी कि वो नहीं चलेगी। ऐसा भी तो हो सकता है ना। और उसका इतना सारा पैसा लगाया हुआ ख़राब हो जाएगा मूवी पे, ना ही कोई लोग उसे देखना पसंद करेगा। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर चलना पड़ता है। समझ में बात आ रही है। उसके बाद है विकास संचार तथा पत्रकारिता व्यवसायों को उपकरण को ठीक ढंग से प्रचलित करना आना चाहिए, यानी कि जो भी आप विकास संचार या पत्रकारिता कर रहे हैं उसको ठीक ढंग से आपको प्रचलित करना आना चाहिए, जिससे कि क्या हो, लोगों को उसमें इंटरेस्ट जो है आए, लोगों का इंटरेस्ट उसमें आएगा, तभी तो आपने जो पैसा लगाया है आपका उसमें भाई नाम होगा। ऐसा तो नहीं है कि पैसा लगा दिया और बाद में आपको कुछ नहीं मिला, यानी कि हमें पहले इन्वेस्ट किया है तो उसके बाद उस इन्वेस्टमेंट को हमें ठीक ढंग से अपनाना होगा, जिससे कि हमें बाद में बेनिफिट जो है, लाभ जो है वो हो। उसके बाद हम पढ़ेंगे प्रस्तुति कौशल। क्या है प्रस्तुति कौशल, देखते हैं इसके बारे में। तो उसके बाद हमें प्रस्तुतिकरण पढ़ना है। इसमें हमें दिया गया है कि विकास संचार और पत्रकारिता के क्षेत्र में जीविका के लिए पत्रकारिता तथा प्रस्तुति कौशल का मिश्रण आवश्यक है। अगर हमें विकास संचार करना है या फिर हमें पत्रकारिता करनी है तो उसके लिए उस जीविका में, उस क्षेत्र में हमें प्रस्तुति कौशल जो है हमारे पास वो होना अति आवश्यक है, ठीक है। इससे क्या है, इससे क्या होगा, अब आप काम कर रहे हैं किसी भी विषय में, ठीक है, उसमें क्या है आपका हर उसमें रुचि होना चाहिए कि भाई रेडियो जो है उसमें किस तरीके से आपको सीखना है, उसका अनुभव होना चाहिए, या फिर आपको किस तरीके से दूसरों को सिखाना है। साथ ही साथ आपको क्या होना चाहिए, संचालित करने की क्षमता तथा संगीत का ज्ञान भी लाभकारी है। अगर आप किसी रेडियो कंपनी में काम कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा म्यूज़िक का भी जो माइंड में रहना चाहिए कि किस तरीके से म्यूज़िक हमारे इसमें काम आ सकता है, है ना, क्योंकि रेडियो है उसमें म्यूज़िक का काफ़ी काम होता है पीछे। म्यूज़िक ये नहीं है कि म्यूज़िक मतलब सॉन्ग्स ही होते हैं, नहीं, म्यूज़िक का मतलब होता है कोई ट्यूनिंग हो गई, जैसे कि पीछे हम बोलते हैं और हमारे पीछे बैकग्राउंड में कोई ना कोई जो ट्यूनिंग है वो चल रही होती है, तो उसकी जानकारी भी होनी चाहिए। ओके, उसके बाद हमें फिर दिया है प्रश्न करने की क्षमता। प्रश्न करने की क्षमता तो आप समझ ही रहे हैं, यानी कि हमारे पास ऐसी स्किल होनी चाहिए जिससे क्या है, हमें कोई समस्या मिल रही है तो उसके बारे में हमें ब्यौरा इकट्ठा करने के लिए प्रश्न करना आना चाहिए। अब हमें किसी ऐसे इंसान को भेज दें ब्यौरा इकट्ठा करने के लिए तो वो कैसे ब्यौरा को इकट्ठा करेगा, कैसे इकट्ठा करेगा भाई, वो जो हमें चाहिए उसको कैसे इकट्ठा करेगा अगर उसने क्वेश्चन ही पुट आउट नहीं किए तो। अगर उसको क्वेश्चन ही पुट आउट नहीं करने आते तो उसको जानकारी कैसे मिलेगी, वो जानकारी को इकट्ठा ही नहीं कर पाएगा। तो ये कौशल होना भी काफ़ी जो है इम्पोर्टेंट है। उसके बाद है विभिन्न प्रकार के समूहों के साथ कार्य करने की क्षमता। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कॉपरेट करना आना चाहिए, चाहे कोई भी आपका समूह है कैसा भी है, उसके साथ आपको क्या आना चाहिए, कॉपरेट करना आना ही चाहिए। आपके अंदर नेतृत्व का गुण होना चाहिए, यानी कि लीडरशिप का, लीडरशिप का वो होना चाहिए गुण आपके अंदर। अगर वो नहीं है तो क्या होगा, अब कोई एक टीम है आपके पास, अगर उसमें कोई लीडर ही नहीं है तो वो टीम कैसे चल पाएगी। आप, आप एग्जाम्पल लीजिए, जैसे कि कोई आपकी क्रिकेट की टीम है, ठीक है, क्रिकेट में आपकी टीम होती है ना, जो क्रिकेट मैचेस आते हैं उसमें इंडिया की टीम है, उसमें आपके पहले एम एस धोनी थे कैप्टन, फिर उसके बाद आपके कैप्टन कौन बने, विराट कोहली बने, और काफ़ी मैचेस में आपको रोहित शर्मा भी कैप्टन के तौर पर देखने को मिलते हैं जब विराट कोहली नहीं होते हैं। तो जो बच्चे क्रिकेट को देखते होंगे, देखना पसंद करते होंगे, उनको पता होगा, है ना। तो ये क्रिकेट मैच की ही आप लगा के चल सकते हैं। इनको अपनी टीम में कॉपरेट करना होता है। अगर कैप्टन आपको बोलता है कि आपको बॉलिंग करनी है इस ओवर में, तो आपको बॉलिंग ही करनी पड़ेगी। आप ऐसे लड़ाई नहीं कर सकते कि नहीं मैं बैटिंग नहीं, मैं फील्डिंग करूंगा या फिर मैं विकेट कीपर बनूंगा, नहीं। जो कैप्टन उसकी क्षमता को देखकर ही, अब कैप्टन किसे बनाया जाता है, जो सब में, सबके अंदर की जो खूबी है उसको पहचान सके। तो सबके अंदर की खूबी पहचानेगा तो उसको पता होगा ना कि कौन इंसान कितना अच्छा किस चीज़ में कर सकता है। तो आप उसको ये थोड़ी ना बोलोगे कि नहीं मेरे को नहीं करनी बॉलिंग, मैं तो फील्डिंग करूंगा जाके, ऐसा तो नहीं बोल सकते। तो आपको तालमेल बिठा कर चलना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऐसा होना ही चाहिए, चाहे आप किसी भी फील्ड में हैं, ठीक है, उसमें आपका तालमेल तो होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब उसके बाद आपका भाषा और कंप्यूटर कौशल है। भाषा और कंप्यूटर कौशल क्या होता है भाई, इसमें आपकी जो लैंग्वेजेस है वो आ जाती है कि आपको लैंग्वेज का पता होना चाहिए, साथ ही साथ आपको कंप्यूटर के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। किसी को कंप्यूटर चलाना नहीं आता है तो वो कैसे काम करेगा, है ना। तो ये सारी जानकारी आपके पास होनी चाहिए। किसी भी एक भाषा पर अधिकार जिसमें बोलना, लिखना और पढ़ना है, यानी कि कोई भी एक स्पेसिफिक आपके पास लैंग्वेज हो जिसमें आपको बोलना भी आता हो, जिसमें आपको लिखना भी आता हो, जिसमें आपको पढ़ना भी आता हो, यानी कि रीडिंग भी आती हो, उसमें आप एक्सपर्ट होने चाहिए उस लैंग्वेज में। अगर कोई इंसान हिंदी चुन रहा है तो उसे बोलनी भी अच्छे से आनी चाहिए, उसे लिखनी भी अच्छे से आनी चाहिए और उसे पढ़नी भी अच्छे से आनी चाहिए, जिसमें आप अपनी जो रिपोर्ट है वो बना सकते हैं। इसीलिए भाषा का चुनाव यहाँ पे किया जाता है कि आप अपनी रिपोर्ट अच्छे से बना सके। कोई भी एक आपको भाषा दे दी गई है, ठीक है, आपने चुनाव किया है हिंदी का, तो आपको हिंदी के अंदर हर एक चीज़ अच्छे से आनी चाहिए कि अगर आपको बोला जाए कि आप इसे रीड करके सुनाओ, पूरी टीम को सुनना है इस रिपोर्ट को, तो आपको पढ़ना आना चाहिए, है ना। यहाँ से इसीलिए लैंग्वेज का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। उसके बाद कंप्यूटर का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है। कंप्यूटर जो है वो मूलभूत कौशलों का ज्ञान होना सफलता के लिए वांछनीय है, यानी कि अगर आपके पास कंप्यूटर का कौशल है तो क्या होगा, आपको सफलता मिलेगी। कंप्यूटर के बारे में कुछ ना कुछ तो हमें पता होना चाहिए। अब हम किसी ऐसे इंसान को जाके खड़ा कर दे वहाँ पे जिसको कंप्यूटर का सी भी नहीं पता है, तो वो कैसे काम करेगा, है ना। ना तो उसको पावर पॉइंट पता हो, ना उसको सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर या उसको हार्डवेयर पता हो, तो कैसे काम करेगा वो, नहीं कर सकता ना। इसलिए उसको कंप्यूटर का भी काम आना चाहिए। कंप्यूटर में जैसे कि आपको काफ़ी सारी रिपोर्ट जो है कंप्यूटर में टाइप करके लिखनी होती है, है ना। ये सारी चीज़ें कंप्यूटर वाले बंदे को पता होती है कि हाँ इससे ये होगा, इससे फास्ट तरीके से ये कर लेंगे, कंप्यूटर से ये टेक्नोलॉजी निकलेगी, इससे हम ये करेंगे, इससे हमारा टाइम बचेगा। तो ये सारी जानकारी कैसे होगी जब आपको कंप्यूटर आता होगा। तो यहाँ से बात क्लियर हुई कि हमारे पास किन किन कौशल की आवश्यकता हमें पड़ती है और कि क्या क्या स्किल्स जो है वो हमारे पास होनी चाहिए। तो आपके सेवन यहाँ पे स्किल्स दी गई हैं, ये आपको पता होनी चाहिए, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद हम पढ़ेंगे आपका जीविका के अवसर क्या है, विकास संचार में कार्य क्षेत्र और जीविका के अवसर। ये बहुत छोटा सा भी कंप्लीट हो जाएगा आपका चैप्टर। चलिए भाई, अब आपका जीविका के बारे में आ ही गया है। तो सबसे पहले आपका आया है गैर सरकारी संस्था। तो गैर सरकारी संस्था यानी कि एनजीओ, जो आपने सुना होगा एनजीओज होते हैं काफ़ी सारे, तो उसमें आपके पास क्या क्या जीविकाएं होती हैं वो आप देख लीजिए। आपके पास है विकास पत्रकार, ठीक है, रेडियो जोकी व एंकर, अनुसंधान कार्य, परामर्शदाता या फिर स्वतंत्र पत्रकार। इन सभी अवसर हैं आपके पास जीविका के, इनमें अगर आप जाना चाहें तो आप जा सकते हैं। उसके बाद आपके पास है सरकारी संस्था यानी कि जो सरकार के द्वारा चलाई गई है। गैर सरकारी वो होती हैं जो सरकार के द्वारा चलाई गई नहीं है, समझ में आ गई। गैर मतलब सरकार के द्वारा नहीं है ये एनजीओज जो होते हैं। और सरकारी संस्था जो सरकार के द्वारा है, इसमें आपका विकास पत्रकार, रेडियो जोकी व एंकर या फिर अनुसंधान कार्य, परामर्शदाता, विकास संबंधी नीतियाँ बनाने वाले अधिकारी तथा परीक्षक।
परिशिक्षक। उसके बाद आपका है जनसंचार संगठन, जो हमें जनसंचार यानी कि जो हमें काफ़ी सारी जानकारियाँ देती हैं, जनसंचार के काफ़ी सारे माध्यम होते हैं, जैसे कि हमने ऊपर पढ़ा था। तो उसका संगठन, उसमें हम क्या क्या कार्य कर सकते हैं, विकास पत्रकार बन सकते हैं हम, रेडियो जोकी या फिर एंकर बन सकते हैं, अनुसंधान कार्य कर सकते हैं, और आपका है फिर परामर्शदाता और स्वतंत्र पत्रकार, ठीक है, परामर्शदाता और स्वतंत्र पत्रकार, ये सभी हम बन सकते हैं। तो ये आपके जीविका के अवसर थे। एंड then आपका चैप्टर क्या है, कंप्लीट है आपका चैप्टर, आपका चैप्टर यहाँ से डन है, कंप्लीट है मेरी तरफ से। तीन पार्ट में कराया है, अगर तीनों पार्ट आपने देखे हैं तो आप अपने पेपर में अच्छे से करके आ सकते हो। जो यहाँ पे आपको नोट्स गिवन है उनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपना कर लीजिए, आपका अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। बाय द वे वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और लाइक कर दीजिएगा। भाई मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, फिर भी मैं आपके लिए बना रही हूँ, गले में दर्द हो गया है फिर भी बना रही हूँ, कोई बात नहीं, आप लाइक कर दीजिए, ठीक है। साथ ही साथ आप शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स में और कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी है। साथ ही साथ अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड then बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपके पास न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहे। Thank you so much for watching this video. <clears throat>